नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Gulsi Technew पे। मेरा नाम है निशांत और आज की इस वीडियो में हम जो कंपेयर करते हैं Ather 450X को Bajaj CHETAK के साथ में। मतलब ये जो दोनों Electric Scooter है इंडिया के मोस्ट premiumelectricscooter, और दोनों की डिमांड जो है मार्केट में बहुत ही बढ़िया है, जहां पर दोनों का डिजाइन भी देखने में काफी अच्छा लगता है। तो आज इनको जो हम कंपेयर करते हैं इनकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के बेसिस पे, इसके प्राइस के बेसिस पे और थोड़ा लुक्स के बेसिस पे, और कंक्लूड करने की कोशिश करते हैं कि कौन सा ऑप्शन किसके लिए जरूरत बेहतर रहता है। तो सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं इन्हीं की मोटर्स के साथ में। तो यहाँ पर जो मोटर्स यूज की गई है Ather 450X में मोटर जो यूज की गई है वो pmsm motor है, और वहीं पर जब Bajaj CHETAK में यूज कर रही है वहां पे BLDC motor है, जो सेपरेटेड BLDC motor है, it is not a hub type. And यहाँ पर दोनों ही मोटर्स का जो है एडवांटेज है, एज ये हब मोटर नहीं है तो ये कुछ ना कुछ ज्यादा कामयाब रहती है। बट यहाँ पर जब हम इनकी टॉर्क फिगर्स की बात करें तो Ather 450X में आपको टॉर्क मिलता है 26 न्यूटन मीटर्स का, और वही जब आपकी बात करें आपकी Bajaj CHETAK की तो यहाँ पर आपको टॉर्क मिलता है 16 न्यूटन मीटर्स का। तो यहाँ पर जो आपको टॉर्क में फर्क मिलता है वो 10 न्यूटन मीटर्स का मिलता है, एंड ऑन व्हील टॉर्क अलग होता है, उसमें भी आपको जो है अच्छा खासा जो है डिफरेंस दिख जाएगा। एंड दोस्तों यहाँ पर बात करें इनकी रेटेड पावर और पीक पावर के बारे में, तो यहाँ पे जो Ather 450X है आपको यहाँ पर रेटेड पावर मिलता है 3.3 किलोवाट का, पर आपको यहाँ पर पीक पावर मिलता है 6 किलोवाट का। एंड वहीं पर हम बात करें Bajaj CHETAK की, तो यहाँ पर आपको जो रेटेड पावर मिलता है वो 3.8 किलोवाट का मिलता है, एंड आपको मैक्सिमम जो पावर मिलता है वो 4 किलोवाट का मिलता है। तो यहाँ पर अगर आपकी पीक पावर की बात करें तो पीक पावर में Ather 450X का एक एडवांटेज है, एंड pmsm motor जो है ये बेल्ट ड्राइव से काम कर रही है, जहां पर ये ड्यूअल बेल्ट ड्राइव है, इसमें गियर सिस्टम की तरह जो यूज किया गया ड्यूअल पुली का, ये कुछ इसको एडवांटेज देता है इसकी ड्राइव ट्रेन के साथ में। तो ड्राइव ट्रेन के मामले में देखें तो आपकी Ather 450X एक अच्छा ऑप्शन है। एंड दोस्तों बात करें आप इनकी battery के बारे में, रेंज के बारे में और चार्जिंग टाइम के बारे में, तो यहाँ पर जो battery यूज किया गया है दोनों ही व्हीकल्स में जो यहाँ पर battery है वो आपका लिथियम आयन पैक है, और यहाँ पर जो पैक है वो Ather 450X में आपका 2.9 किलोवाट आवर का है, एंड Bajaj CHETAK में वही 3 किलोवाट आवर का है। एंड वही जब इनकी चार्जिंग टाइम देखें तो Ather 450X को 0 to 100 full charge होने में लगता है 5 घंटा 45 मिनट नॉर्मल चार्जिंग से, एंड वही आपको Bajaj CHETAK को टाइम लगता है 5 घंटे का। एंड जब इनकी रेंज की बात करें दोस्तों तो Ather 450X की ARAI approved range है 116 किलोमीटर की, एंड वही Bajaj CHETAK की जो आपको रेंज मिलती है वो आपको मिलती है 90 किलोमीटर तक की। तो यहाँ पर रेंज के मामले में भी जो है आपका Ather 450X आगे है। हाँ, बट चार्जिंग टाइम आपका सेम battery होने के साथ में जो है Bajaj CHETAK का कम है। तो यहाँ पर मतलब एक लगभग battery के मामले में देखिए टाई है, क्योंकि आप जिस हिसाब से व्हीकल को चलाएंगे उस हिसाब से थोड़ा आपकी जो है रेंज में वेरिएशन 19-20 का आ जाता है। एंड भाई दोस्तों आप तो टॉप Speed की बात करें तो Ather 450X की जो कंपनी टॉप Speed क्लेम करती है वो करती है 80 किलोमीटर पर घंटा, एंड जो Bajaj CHETAK है कंपनी क्लेम करती है 70 किलोमीटर पर घंटा। बट रियल लाइफ में देखा गया है कि Ather 450X top speed पकड़ पाती है 90 किलोमीटर पर घंटे की, बट यहाँ पर रियल लाइफ में Bajaj CHETAK की जो टॉप Speed है उसके बारे में खैर हमें नॉलेज नहीं है, तो उसके बारे में हम जो यहाँ पे डिस्कस भी नहीं करेंगे। एंड दोस्तों यहाँ पर जब Speed और मतलब परफॉर्मेंस को आप जो अब तक देखते आ रहे होगे तो आपको Ather 450X एक बेटर ऑप्शन लग रहा होगा, एंड यहीं पर जब ब्रेकिंग की बात करें तो यहाँ पर दोनों ही ऑप्शंस में आपको जो फ्रंट में और रियर में दोनों में जो आपको डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं। जहां पर Ather 450X में आपको टायर साइज कुछ ज्यादा बड़ा मिलता है, तो ब्रेकिंग यहाँ पर आपको कुछ थोड़ी ज्यादा अच्छी मिल जाएगी। बट जब दोस्तों राइडिंग पोस्चर की बात करें तो इनका जो है दोनों का डिजाइन थोड़ा अलग है। जहां पर BAJAJ CHETAK एक स्कूटर की तरह लगता है, मतलब एक अच्छा खासा चौड़ा स्कूटर लगता है, एंड इसका राइडिंग पोस्चर जो है वो कुछ ना कुछ अच्छा है Ather 450X से। Ather 450X चलाने में आपको फन बहुत आता है, एज इसमें आपको जो टॉर्क मिलता है, इंस्टेंट टॉर्क डिलीवरी, वो जबरदस्त आपको मिलती है, तो चलाने में ज्यादा मजा आता है। बट अगर आपको राइडिंग पोस्चर एक मतलब कमर के लिए चाहिए, आपको ज्यादा कंफर्टेबल राइड चाहिए, तो वहां पर आपको एक अच्छा ऑप्शन रहता है BAJAJ CHETAK का। एंड जब स्मार्ट फीचर्स की बात करें तो ज्यादा सेंसर जो एम्बेडेड किए गए हैं वो आपको Ather 450X में किए गए हैं। यहाँ पर आपको ज्यादा बेहतर मतलब फीचर्स मिल जाते हैं BAJAJ CHETAK के हिसाब से। यहाँ पर आपको एंड्रॉइड टच स्क्रीन मिलती है जो आपको BAJAJ CHETAK के अंदर नहीं मिलती। But most of the guys हम बात करें अगर लोकल एरिया के लिए ही electricvehicle को भी सिलेक्ट किया जा रहा है एज इंफ्रास्ट्रक्चर को देखते हुए, तो मुझे इतनी ज्यादा नीड अभी फिलहाल जो इस टच स्क्रीन की और GPS map navigation की नहीं लगती है, जो अभी एथर में आपको पैनल मिलता है। बाकी सबकी चॉइस डिपेंड करती है, वो पैनल देखने में अच्छा लगता है एंड काफी मतलब इंफोटेनमेंट जो है बढ़िया रहता है उसके साथ में, तो वो एक अलग चॉइस रहती है। बाकी BAJAJ CHETAK एक मतलब ओल्ड टाइप का क्लासिक टाइप का एक प्रीमियम स्कूटर है जिसकी लुक मुझे कहीं ना कहीं Ather 450X से ज्यादा अच्छी लगती है। एंड वही जब प्राइस देखें तो बढ़ने के बाद जो BAJAJ CHETAK का प्राइस है वो नियर अबाउट 1.4 लाख है बेंगलुरु में, एंड Ather 450X का प्राइस नियर अबाउट 1.6 लाख रुपीस का है, 1.60 लाख रुपीस का। तो यहाँ पर प्राइस में जो है 20,000 रुपए का फर्क है एंड बाद में जो इनके फीचर्स में तो दोस्तों ऑफकोर्स फर्क है ही, बट दोनों व्हीकल की जो है अपनी अलग अलग डिमांड है। हालांकि मुझे जो डिजाइन वाइज और मतलब कंफर्ट वाइज BAJAJ CHETAK कुछ ज्यादा अच्छा मतलब एक ऑप्शन लगता है। भाई जब हम दोस्तों फीचर्स के बारे में देखते हैं तो भाई हमको जो है Ather 450X से क्लियर विनर निकलता हुआ दिखता है। तो ये बहुत ही एक मतलब टफ चॉइस है जहां पर इनमें 20,000 रुपए का फर्क है। जो लोग मतलब 1,40,000 खर्च सकते हैं वो 1,60,000 भी खर्च ही सकते होंगे, क्योंकि भाई जितना ज्यादा डिफरेंस नहीं है। बट मैं आपको जो है क्लियर सजेशन इसमें नहीं दे पाऊंगा कि आपको चेतक चूज करना चाहिए या फिर आपको Ather 450X choose करना चाहिए। अगर आपको ज्यादा फन राइड पसंद है तो आप Ather 450X की तरफ लुक कीजिए। आपको कंफर्टेबल राइडिंग चाहिए एंड मतलब ब्रांड का एक ज्यादा बड़ा नाम चाहिए तो एक तो बजाज का नाम बड़ा और ऊपर से चेतक का नाम तो भाई मतलब क्या करें, चेतक का बहुत ही मतलब बढ़िया नाम है, एक अच्छी सी ब्रांड है ये। और फिलहाल जो Ather 450X भी काफी अच्छी ब्रांड बन चुका है, ऐसा नहीं है कि अब इसको जानते नहीं है। पूरे भारतवर्ष में इसकी अवेलेबिलिटी जो है BAJAJ CHETAK से ज्यादा है एंड Ather 450X की डिमांड भी कुछ मतलब हद से जो है बढ़िया ही है और BAJAJ CHETAK की डिमांड भी जो है बढ़ती जा रही है। तो बाकी दोस्तों इन दोनों व्हीकल्स के बारे में कुछ राय ऐसी ही थी, बाकी आपकी चॉइस रहेगी कि आपको जो है कौन सा व्हीकल जो है पसंद ज्यादा आता है। बाकी आपकी जो पर्सनल चॉइस रहती है, आपको कौन सा डिजाइन या फिर कौन सा व्हीकल ज्यादा पसंद आता है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।
बाकी आपको दोस्तों वीडियो में जानकारी कुछ पसंद आई हो, आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को जो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक बटन दबा दीजिएगा और ऐसी अपडेट्स आपको जिस टाइप की चाहिए मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताते रहना। ऐसे चैनल के साथ जुड़े रहे। बाकी दोस्तों फिलहाल की जानकारी इतनी, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। DHANAYAWAD.